हमारे देश में समय समय पर सामाजिक सौहार्द, देश की उन्नति और प्रगति के लिए विभिन्न धर्मों के बीच भाईचारा तथा गंगा जमनी तहजीब की दुहाई दी जाती है कि हमारे देश में ये चीज़ें रहनी चाहिए। परंतु यह चीज़ जो है वहाँ पर बोली जाती है और वहाँ पर अप्लाई की जाती है जहाँ पर वो विशेष धर्म माइनॉरिटी में है। और वो भाईचारा और गंगा जमनी तहजीब जम्मू एंड कश्मीर के विषय में गायब हो जाती है। उसके विषय में उन लोगों से जो तथाकथित लोग हैं कि भाईचारा रहना चाहिए, गंगा जमनी तहजीब होनी चाहिए, सौहार्द रहना चाहिए, वो जम्मू एंड कश्मीर के बारे में गायब हो जाती है उनकी। उनके मुँह से एक लफ्ज़ नहीं निकलता वहाँ के विषय में, जबकि वहाँ के जो विस्थापित लोग हैं जम्मू एंड कश्मीर के, वो इस देश का अभिन्न अंग है। उसके बावजूद भी वहाँ के लोग शरणार्थी का जीवन जी रहे हैं पिछले तीस साल से। तो उनके लिए कभी भाईचारे की बात क्यों इस देश में नहीं की जाती? क्या वह इस देश के लोग नहीं हैं या वो अधर्मी लोग हैं, उनका कोई धर्म नहीं है? और क्यों उस टाइम जब मस्जिदों के लाउड स्पीकर से आवाज़ लगाई गई थी कि हिंदुओं कश्मीर छोड़ो नहीं तो मार दिए जाओगे, क्यों उस टाइम पर मॉब लिंचिंग नामक शब्द का इजाद नहीं हुआ था? क्योंकि बाकी देश में अगर कहीं कोई एक मर्डर हो जाए, पाँच सात आदमियों ने मिलकर अगर कोई मर्डर कर दिया, चूँकि अकेले आदमी के बस की नहीं होता मर्डर करना किसी का, उसको मॉब लिंचिंग का नाम फट से दे दिया जाता है। परंतु जो लाखों लोगों को बेघर किया गया है, हजारों आदमियों को मारा गया है, वो क्या था? मॉब लिंचिंग और महा मॉब लिंचिंग। परंतु उसके विषय में आज तक मॉब लिंचिंग का नाम मेरे को सुनाई नहीं दिया और उस जम्मू एंड कश्मीर के लिए किसी के मुंह से आज तक एक शब्द ये नहीं निकला जो विभिन्न जगहों पर आ, क्या कहते हैं कि इकट्ठे होकर के दुहाई देते हैं भाईचारे की, उसके लिए कभी उनके पास में ना तो समय निकला, ना ही उन्होंने कभी आवाज़ लगाई कि जम्मू एंड कश्मीर में जो जो बासिंदे हैं, जो विस्थापित जीवन जी रहे हैं, उनके लिए भाईचारा जम्मू एंड कश्मीर में होना चाहिए और उनको वहाँ के लोगों को बुलाना चाहिए। तो मैं उस भाईचारे को उस जगह पर क्यों मानूं जहाँ पर मैं मेजोरिटी में हूँ और वो माइनॉरिटी में है, जब वो उसके लिए कुछ नहीं करते जहाँ वो मेजोरिटी में है और मैं माइनॉरिटी में हूँ, वहाँ के लिए वो आवाज़ नहीं उठाते। तो भाईचारा क्या केवल बाकी हिंदुस्तान के अंदर रहेगा, जम्मू एंड कश्मीर में नहीं? जब जम्मू एंड कश्मीर में नहीं रहेगा, चूँकि वो भी मेरे देश का एक अभिन्न अंग है संविधान के अनुसार, जब वो मेरे देश का अभिन्न अंग है, जब वहाँ पर मेरे लिए भाईचारा नहीं है, तो मैं बाकी देश में उस भाईचारे को क्यों मानूं, इस दोगले भाईचारे को क्यों मानूं और क्यों मैं उनकी बात सुनूं? भाईचारा केवल ये नहीं हो सकता कि जहाँ आप कहें भाईचारा तो वहाँ भाईचारा हो जाए और बाकी जगह पर जहाँ आप ना कहें वहाँ भाईचारा ख़त्म हो जाए, है ना? तो ये उसी तरह की बात है जैसे एक छोटा सा बच्चा कभी कभी जिद कर लेता है खिलौना मांगने में, तो ये खिलौना लूँगा, ये खिलौना लूँगा। तो इस भाईचारे नामक खिलौने को ये नहीं है कि आप बाकी हिंदुस्तान में मांगे और जम्मू एंड कश्मीर में उसके लिए लफ्ज़ ना बोलें एक भी। स्पेशली जो उस समाज के जो महान लोग और बुद्धिजीवी लोग हैं, जो अपना आप को बुद्धिजीवी कहते हैं, क्या आज तक उस समाज से कोई बुद्धिजीवी जो भाईचारे की बात करता है उन विस्थापित लोगों के लिए आवाज़ निकाली? कहीं वह किसी अदालत में गया? यहाँ पर म्यांमार से आए हुए रोहिंग्या के लिए तो लोग अदालत में चले जाते हैं, परंतु अपने ही देश के विस्थापित लोगों के लिए कोई भी अदालत में नहीं जाता, जो अपने ही देश में रह करके शरणार्थी बने हुए हैं। बड़े अफसोस की बात है। तो भाड़ में गया तुम्हारा भाईचारा और भाड़ में गए तुम। क्योंकि मैं भाईचारा तभी मानूंगा जब वो सभी प्रदेशों के अंदर समान रूप से लागू हो, नहीं तो मुझे आपके भाईचारे से कोई मतलब नहीं है। ये नहीं है कि जहां आप माइनॉरिटी में हैं वहां आपको भाईचारा चाहिए और जहां आप मेजोरिटी में हैं वहां भाईचारा ख़त्म। Thank you and bye bye. जिसको आपत्ति है वो जरा सोचे कि क्या कभी उसने जम्मू एंड कश्मीर के बारे में बोला, क्या उसने भाईचारे के लिए आवाज़ उठाई, तभी वह इस विषय में कुछ बोले, अन्यथा कीप मम।
ठीक है, और आजकल बहुत बोला जाता है भीम और मीम। भैया, भीम वालों, बामियान बुद्धा की प्रतिमा आपने बहुत अच्छी तरह देखी होगी, क्या हुआ है वहाँ पे उसका हर्ष, आपके मुंह से भी एक लफ्ज़ नहीं निकला कभी। वाह क्या भाईचारा है। Thank you and bye bye.